Hello friend, I am Prince and welcome to THE MECH CLASSES। दोस्तों, अगर आप Assistant ENGg, junior engineer जैसे एग्जामों की तैयारी कर रहे हैं तो फिर ये वीडियो आपके लिए है। फिर आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें, ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। दोस्तों, इस इस वीडियो में जो हम बात करेंगे वो फ्लूइड मैकेनिक्स के चैप्टर नंबर वन फ्लूइड प्रॉपर्टी को लेकर के करेंगे। तो दोस्तों, आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर किसी तरीके का कोई आपको डाउट लगता है तो आप मुझे दो तरीके से मिल सकते हैं। पहला, आप मेरे वीडियो के कमेंट सेक्शन में जाके कमेंट कर सकते हैं। दूसरा, आप मेरे Telegram group को ज्वाइन कर सकते हैं। उस Telegram group का मैंने लिंक अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दिया है, जिस पे जाकर के आप मुझे ज्वाइन कर लें। तो दोस्तों, ये एक सीरीज़ है जिसमें ये फ्लूइड मैकेनिक्स का पहला वीडियो है और लगातार आपके लिए वीडियो आते रहेंगे, आप देखते रहिएगा। चलिए दोस्तों, इस वीडियो को बिना टाइम बर्बाद किए आगे बढ़ते हैं। अब देखो, इस वीडियो में मैंने आपके लिए क्या किया है, सारे क्वेश्चन इंजीनियरिंग सर्विसेज के, स्टेट एग्ज़ाम्स के, PSUs के, junior engineer के जितने भी क्वेश्चंस हैं उन सबको लेके आया हूँ। उनसे मैंने important और सेलेक्टेड क्वेश्चन को सेलेक्ट कर लिया है। अब उनका मैं डिस्कशन इसमें करने वाला हूँ। अगर आपने कंप्लीट वीडियो देख लिया तो आपको समझ में आ जाएगा और आप इस वीडियो से बाहर आपका क्वेश्चन नहीं जाएगा, आप इजीली अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए दोस्तों, इस पहले क्वेश्चन में हम देखते हैं। इसमें लिस्ट वन को लिस्ट सेकंड के साथ मैच करना है। इसमें चार पॉइंट दिए हुए हैं। अब एक वन बाई वन हम इसके बारे में डिस्कस करेंगे। पहला ideal fluid. Ideal fluid के बारे में हम डिस्कस करेंगे। ideal fluid क्या होता है? इनकम्प्रेसिबल इन नेचर होता है। ये फ्लूइड नॉन विस्कस होने होते हैं, यानी कि Viscosity इनकी क्या होती है? जीरो होती है, मतलब कि इनके ऊपर कोई रेजिस्टेंस नहीं होता है। ऐसे फ्लूइड को हम ideal fluid बोलते हैं। अब इनमें Surface tension भी जीरो होती है। अब ये Surface tension क्या होता है अभी हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो आप जब भी fluid, ideal fluid की बात हो रही हो, आप इन तीनों चीज़ों को याद रखेंगे और आप इजीली आंसर को अपने को टिक कर लेंगे। अब इसके बाद देखो इनकम्प्रेसिबल क्या है, change in volume is zero. अब यहीं से चेंज इन वॉल्यूम से पता चला कि बल्क मॉड्यूलस मेरे को याद आया, और बल्क मॉड्यूलस को कैसे डिफाइन करते हैं, minus D P upon D V upon V. अब यहाँ पे जैसा कि आपको दिख रहा है, इस फॉर्मूले को आप याद रखें, ये इंपॉर्टेंट फार्मूला है। चेंज इन वॉल्यूम हमारा जीरो है तो यहाँ पे हम जीरो पुट करेंगे तो यहाँ पे हमारी वैल्यू क्या आ जाएगी, इन्फिनिटी। बल्क मॉड्यूलस इन्फिनिटी हो जाएगा इनकम्प्रेसिबल के, यानी कि इनकम्प्रेसिबल ideal fluid की प्रॉपर्टी है। और ideal fluid के लिए भी बल्क मॉड्यूलस क्या हो जाएगा हमारा, इन्फिनेटिव हो जाएगा। ओके डियर, ideal fluid से इतना ही। अब वन बाई वन हम कुछ चीज़ों को डिस्कस करेंगे। देखो अब हमने बल्क मॉड्यूलस की बात करी तो यहाँ पे हम कंप्रेसिबिलिटी को भी देख लेते हैं। कंप्रेसिबिलिटी क्या होती है? Reciprocal of the bulk modulus is known as compressibility. अब सिर्फ बल्क मॉड्यूलस का ही उल्टा करना है आपको। यहाँ पे बल्क मॉड्यूलस को उल्टा कर देंगे तो यहाँ पे अपना minus D V upon V D P आ जाएगा, और डेंसिटी की फॉर्म में लिखें तो D rho upon rho D P आ जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है, किसी एग्जाम में पूछा जा सकता है। ideal fluid से इतनी ही जानकारी हमको मिल सकती थी, जितनी मिल सकती थी हमने ली। अब इसके बाद देखो बी ऑप्शन में आओ, newtonian fluid. newtonian fluid में हम क्या है इसके बारे में डिस्कस करेंगे और एक्सपेक्टेड सारे क्वेश्चन को वहीं से कवर भी करेंगे। तो देखो newtonian fluid में आप इतना याद रखें, यहाँ पे Viscosity जो होती है वो कांस्टेंट होती है, यानी कि लीनियर रिलेशन दिखाता है किसके किसके बीच में, शेयर स्ट्रेस और वेलोसिटी ग्रेडियंट के बीच में। ये न्यूटन्स लॉ ऑफ Viscosity को फॉलो करता है, यानी कि tau is equal to mu into D U upon D Y, ये होता है न्यूटन्स लॉ ऑफ Viscosity. आप इस फॉर्मूले को याद रखें, आ, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फार्मूला है। यहाँ पे देखो म्यू को देखो, यहाँ पे ये इसको बोलते हैं Viscosity और dynamic viscosity. अच्छा, अब Viscosity और dynamic viscosity के बारे में यहीं से बात कर लेते हैं। Viscosity आप इस तरीके से समझें, एक त, ये एक क्या है, रेजिस्टेंस है। अगर रेजिस्टेंस बढ़ेगा Viscosity बढ़ेगी, रेजिस्टेंस घटेगा Viscosity घटेगी। इसकी चार यूनिट हैं, इन चारों यूनिट को याद कर लें, ये कहीं ना कहीं आपसे पूछी जा सकती है। चारों की चारों यूनिट बड़ी इंपॉर्टेंट है। अब देखो one newton is equal to ten की पावर फाइव डाइन यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है, ये इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। अब देखो dyne second per centimetre square, ये सी जी एस यूनिट है, इसको ही बोलते हैं यहाँ पे पॉइज। वन पॉइज बराबर कितना होता है, zero point five newton second per metre square.
Zero point one
इसका, इसको आप याद रखें, ये आपके न्यूमेरिकल में यूज हो, हो जाएगा या ऑप्शन में आपको डायरेक्टली देखने को मिल जाएगा। अब हमने dynamic viscosity की बात कर ली, इस साथ ही साथ हम क्या कर लेते हैं, kinematic viscosity की बात कर लेते हैं। तो kinematic viscosity क्या होती है, dynamic viscosity और डेंसिटी का रिलेशन होता है, इन दोनों का रेशियो होता है, इसी को बोलते हैं kinematic viscosity. इसकी यूनिट बड़ी इंपॉर्टेंट है, मीटर पर सेकेंड।
metre square per second.
अब इसको, ये तो एम के एस सिस्टम में यूनिट है, अब इसकी सी जी एस सिस्टम में यूनिट क्या आ जाएगी, सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकंड। इसी को क्या बोलते हैं, स्टॉक बोलते हैं, आप इसका याद रखें। वन स्टॉक बराबर क्या होता है, टेन की power minus four metre square per second. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आपको ऑप्शन में डायरेक्ट देखने को मिल जाएगा। अब देखो यहाँ पे मैंने नोट लिख रखा है, पहला नोट देखो kinematic viscosity, थर्मल डिफ्यूजिटी और मास डिफ्यूजिटी, इन तीनों की यूनिट होती है सेम। आप ध्यान रखें, kinematic viscosity, थर्मल डिफ्यूजिटी और मास डिफ्यूजिटी की यूनिट क्या होती है, मीटर स्क्वायर पर सेकंड सेम होती है। दूसरा आप नोट याद रखें, जो Viscosity ऑफ वाटर होती है वो 55 टाइम ज़्यादा होती है एयर की, एयर की Viscosity के। तो चलिए दोस्तों आगे की स्लाइड में बात करते हैं हम टेम्परेचर के इफेक्ट का। टेम्परेचर का इफेक्ट Viscosity और kinematic viscosity पे क्या होने वाला है। तो देखो टेम्परेचर अगर बढ़ेगा तो लिक्विड के केस में दोनों घट जाएँगे और गैसेस के केस में दोनों बढ़ जाएँगे। आप इतना याद रखें, इस टेबल को याद कर लें, ये सफिशियंट है, आपका क्वेश्चन हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे हमने ideal fluid, newtonian fluid और देखो सी को देखो म्यू अपॉन रो, इसकी भी बात हमने कर ली है। ये क्या है, kinematic viscosity, अभी अभी बात की थी। अब चौथा आता है D, mercury in glass. Mercury in glass की बात कर लेते हैं। चलो मरकरी इन ग्लास, अगर आपको कहीं मरकरी वर्ड दिख जाए तो वहाँ आपके माइंड में एक ही चीज़ आनी चाहिए, क्या, डिप्रेशन, कैपिलरी डिप्रेशन होता है। और अगर वाटर इन ग्लास हो तो कैपिलरी राइज फिनोमिना अकर होगा। आप इतना याद रखें। चलो अब ये कैपिलरी डिप्रेशन और कैपिलरी राइज को समझ ले। कैपिलरी डिप्रेशन का ये फॉर्मूला आप याद रखें, H is equal to four sigma cos theta by rho g D. बड़ा इंपॉर्टेंट फार्मूला है। यहाँ पे सिग्मा Surface tension है और D diameter of the tube है, जो कि हमेशा तीन सेंटीमीटर से कम होना चाहिए अगर capillary action को देखना है तो। ये तीन सेंटीमीटर इसमें इंपॉर्टेंट है। इस, इस फॉर्मूले के दो तीन तरीके से इसको लिखा जा सकता है। आपको हो सकता है फॉर्मूले में कॉस थीटा नहीं दिया गया हो, यानी कि वहाँ पे अजम्पशन है थीटा is equal to zero और कॉस थीटा, कॉस जीरो की वैल्यू जो होती है वन, तो वहाँ पे ये वन हो गया होगा। तो दू-, और दूसरी चीज़ रोजी, रोजी का चेंज यहाँ पे स्पेसिफिक वेट से मिल सकता है, हो सकता है छोटा डब्लू आपको देखने को मिल जाए। तो आप चेंजेस को देख के घबराइए ना, आप इसको याद रखें इस फॉर्मूले को और यहीं से आप बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब चलते हैं आगे, कुछ और टर्म्स की बात करते हैं। जैसे कि यहाँ पे थीटा है, थीटा की बात करते हैं तो ये यहाँ पे देखो वाटर और ग्लास के बीच में जो थीटा की वैल्यू होती है वो जीरो डिग्री होती है और मरकरी और ग्लास के बीच में थीटा की वैल्यू 128 डिग्री होती है। अब हमने capillary action का एक फॉर्मूला देखा था, अब capillary action को देख लेते हैं। capillary action क्या है, capillary rise और कैपिलरी डिप्रेशन। अब ये किसकी वजह से होता है, दो चीज़ें होती हैं इसके लिए, पहला एडिशन, दूसरा cohesion. इन दोनों की वजह से capillary action हमको देखने को मिलता है। अब एडिशन और cohesion क्या है, देखो cohesion के बारे में अगर मैं कहूँ तो आप इतना याद रखें, सेम मॉलिक्यूल्स के अगर मॉलिक्यूल्स के बीच में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स अप्लाई हो रहा होगा तो उसको बोलेंगे cohesion, और Different molecules force, intermolecular force लग रहा होगा तो उसको बोलेंगे एडेशन। आपको सिर्फ इतना याद रखना है, सेम मॉलिक्यूल और डिफरेंट मॉलिक्यूल। तो चलो अब चलते हैं आगे। जिन fluid में cohesion ज़्यादा होगा उन फ्लूइड्स को बोलेंगे हम नॉन वेटेड fluid, ठीक है, क्योंकि cohesion का मतलब हमने अभी समझा था कि सेम मॉलिक्यूल्स के बीच में जो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स होगा वो ज़्यादा होगा, यानी कि वो, अ, मॉलिक्यूल्स उसके जो हैं fluid के वो एक साथ रहना चाहेंगे। जैसे कि एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर लिया हूँ मरकरी को, ठीक है। अब यहाँ पे मरकरी के मॉलिक्यूल्स क्या एक साथ रहना चाहते हैं, इसलिए इसको बोला गया है नॉन वेटेड fluid, यानी कि ये Surface को गीला नहीं करते हैं, ये दूसरे मॉलिक्यूल्स के साथ अपना बॉन्ड नहीं बनाते हैं, ये अपने आप ही खुश रहते हैं, ठीक है। अब जैसे कि मैंने इस डायग्राम में दिखाया है, ये मरकरी के मॉलिक्यूल हैं और ये Surface है। ये मरकरी के मॉलिक्यूल एक दूसरे से चिपक रहे हैं, ठीक है, लेकिन ये Surface के साथ नहीं चिपक रहे हैं, यानी कि ये Surface के साथ, अ, किसी तरीके का इनका लिंक नहीं है और ये Surface को जो है गीला नहीं कर रहे हैं। इस वजह से इनको बोला गया है मरकरी को नॉन वेटेड fluid. और इनके बीच में अगर एंगल की बात करें तो यहाँ पे एंगल जो होगा वो 90 डिग्री से ज़्यादा देखने को मिलेगा। मरकरी के केस में जो एंगल होता है वो अभी हमने देखा था, वो एंगल होता है 128 डिग्री। अब बात करते हैं एडेशन की। अगर एडेशन ऐसे fluid जिनके बीच में एडेशन ज़्यादा हो, उन ऐसे fluid को बोलेंगे हम वेटेड fluid. वेटेड fluid मतलब गीला कर, Surface को गीला करने वाले fluid. जैसे कि यहाँ पे देखो, ये मैंने fluid लिया है, ये कौन सा fluid है, वाटर। वाटर को मैंने लिया है और वाटर को मैंने यहाँ पे Surface पे डाल दिया है। तो अब वाटर के मॉलिक्यूल क्या करना चाहेंगे, Surface के साथ चिपकना चाहेंगे। Surface के साथ चिपकना चाहेंगे मतलब Surface के मॉलिक्यूल और वाटर के मॉलिक्यूल दोनों डिफरेंट डिफरेंट मॉलिक्यूल्स हो गए। अब ये दोनों आपस में बॉन्ड बनाना चाहेंगे। इसका मतलब कि, अ, वाटर के मॉलिक्यूल्स जो है Surface के साथ चिपकेंगे, यानी कि Surface को गीला करेंगे, इसीलिए इनको बोला गया है वेटेड fluid. Fluid adhesion ज़्यादा होने की वजह से ये Surface को गीला करेंगे या Surface के ऊपर चिपकेंगे, इसको बोलते हैं एडेशन। अब इनके बीच में हम एंगल देखें तो एंगल कितना होगा इनके बीच में, वो होगा 90 डिग्री से कम। अब 90 डिग्री से कम एंगल को बोलते हैं हम अक्यूट एंगल। अब अक्यूट एंगल, इसको टर्म को याद रखना, वो कहाँ पे यूज़ होती है, वाटर और Surface के बीच में, और या फिर आपको कहीं देखने को मिले एडेशन टर्म, तो आप इतना याद रखेंगे। तो चलिए दोस्तों अब आगे चलते हैं। अब हमने उस फॉर्मूले में देखा था capillary action, capillary rise और कैपिलरी डिप्रेशन वाले में सिग्मा देखा था, 4 सिग्मा कॉस थीटा वाई रो जी डी। तो स-, हमने बाकी सारे टर्म का एक्सप्लेनेशन देख लिया है, बस एक टर्म रह रहा है सिग्मा। सिग्मा को यहाँ देख लेते हैं। यहाँ पर सिग्मा हमारा होता है फोर्स पर यूनिट लेंथ। अब इसकी ऐसा यूनिट जो होती है वो न्यूटन पर मीटर होती है। अब देखो capillary action जो था वो दो चीज़ों की वजह से हो रहा था, राइज जो हो रहा था वो हो रहा था एडिशन की वजह से, और डिप्रेशन जो हो रहा था वो हो रहा था cohesion की वजह से। मतलब कि capillary action दोनों की वजह से होता है, एडिशन और cohesion की वजह से। लेकिन Surface tension जो होता है सिर्फ और सिर्फ cohesion की वजह से होता है, आप इसको याद रखेंगे। अब यहाँ पे देखो वाटर और एयर के बीच में जो इंटरफेरेंस होता है वहाँ पर जो है Surface tension की जो वैल्यू होती है वो 0.0736 न्यूटन पर मीटर होती है। आप इस वैल्यू को याद रखें, ये आपके न्यूमेरिकल में यूज हो जाएगी, इंपॉर्टेंट वैल्यू है। अब देखो इस लास्ट नोट में देखो आप, इसमें मैंने तीन पॉइंट लिखे हुए हैं और ये जो P है यहाँ पर आप लिख लें, नोट कर लें, excessive pressure inside the drop. यहाँ पे P जो है वो है excessive pressure inside the bubble, और यहाँ पे प्रेशर ये P है excessive pressure inside the jet. तो ये आप इन तीनों के केसेस में फॉर्मूले को याद रखेंगे। P is equal to four sigma Y D, ये सॉलिड ड्रॉप की केस में, अगर ड्रॉप हमारी सॉलिड है तो उस केस में ये वाला एप्लीकेबल होगा। अगर हम बबल की बात करें तो यहाँ वहाँ पे P is equal to eight sigma Y D valid होगा। जेट की बात करें तो two sigma Y D valid होगा। आप इनको याद करें, सॉलिड, बबल और जेट, यहाँ पे फोर, एट और टू। अगर आप इतना याद कर लेते हैं यहाँ से आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूट के जाएगा, आप सारे क्वेश्चन कर ले जाएँगे। तो दोस्तों Surface tension में इतना ही। और Surface tension में दो चीज़ आप और नोट कर लें, मैं यहाँ पे लिखा नहीं हूँ, आप सिर्फ सुन लें और उसको नोट कर लें। Surface tension की ही वजह से ड्रॉप का जो शेप होता है वो राउंड हो जाता है, राउंड स्फेरिकल हो जाता है, और स्फेरिकल शेप का जो एरिया होता है, सरफेस एरिया होता है, वो मिनिमम होता है। आप इतना याद रखें। हमारी जो बरसात की बूंद स्फेयर होती है वो Surface tension के कारण होती है। तो दोस्तों अब इसमें इतना ही। अब देखते हैं क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन में देखो, इसमें हमने ए न्यू ए बी सी और डी चारों ऑप्शन की बात कर ली। अब इनसे जो भी क्वेश्चन एक्सपेक्टेड हो सकते थे यहाँ से लिंक करके मैंने सारे के सारे क्वेश्चन को कवर करने की पूरी कोशिश की है। अब देखो, अब ऐसे क्वेश्चनों को इजी वे में कैसे करें। पहले क्या करना है, लिस्ट ए को लिस्ट बी से मिलाना है। तो सबसे पहले हमसे कोई गलती ना हो तो हम पहले इनको लिख लेते हैं ए बी सी डी। अब ए का क्या है, ideal fluid. Ideal fluid के बारे में हमने देखे थे तीन पॉइंट, क्या incompressible, Surface tension is zero और नॉन विस्कस। Ideal fluid में अब लिस्ट टू में देखो, अगर इन तीनों में से कोई सा ऑप्शन अगर मिल जाता है वही आपका आंसर हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे आप लिस्ट टू का टू सेकंड पॉइंट देखें, fluid of zero viscosity. Zero viscosity ideal fluid के केस में होती है, तो इसका ए का आंसर हो जाएगा दो।
ठीक है। अब बी के newtonian fluid, newtonian fluid के बारे में हमने एक रिलेशन देखा था, लीनियर रिलेशन देखा था जो कांस्टेंट स्लोप का था। मतलब कांस्टेंट स्लोप का मतलब कि Viscosity वहाँ पर क्या थी, कांस्टेंट थी, वहाँ पे Viscosity डज नॉट चेंज हो रही थी, ठीक है, वहाँ पे चेंज नहीं हो रही थी। तो अब यहाँ पे ऐसा कुछ ऑप्शन दिख रहा है, जैसे कि आप वन को देखो, Viscosity does not vary which with rate of deformation, तो यहाँ पे वन आंसर आपका सही हो जाएगा। इसके बाद आप देखो सी, सी क्या है, dynamic viscosity और डेंसिटी का रेशियो है, यानी कि मैंने अभी अभी डिस्कस किया था ये कुछ देर पहले, इसको बोलते हैं kinematic viscosity. Kinematic viscosity आपको लिस्ट टू में कहाँ दिख रहा है, फिफ्थ ऑप्शन, फिफ्थ ऑप्शन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद देखो लिस्ट वन में डी, मरकरी इन ग्लास, मैंने बताया था मरकरी जहाँ पर आ जाए वहाँ पे आपके माइंड में हिट करना चाहिए डिप्रेशन, ठीक है, मरकरी डिप्रेशन, मरकरी अब आप ऑप्शन में देख सकते हैं कहाँ है डिप्रेशन, तो ये फोर्थ ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, क्या, कैपिलरी डिप्रेशन। अब देखो यहाँ पे बचा क्या, कैपिलरी राइज बचा। कैपिलरी राइज के नंबर सिक्स लिस्ट टू में नंबर सिक्स कैपिलरी राइज किसके केस में होता है, वाटर के केस में, ठीक है। और दूसरी चीज़ हमारी क्या बची यहाँ पे, dynamic viscosity. Dynamic viscosity को आप जानते ही हैं, मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। तो दोस्तों इस वीडियो में जो भी मुझे लगा सब कुछ मैंने कंप्लीट किया है।
तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। दोस्तों आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताएं, और फिर मैं एक नई वीडियो के साथ आपके साथ जल्दी मिलता हूं। तब तक के लिए bye bye, thank you so much for watching this video.